अब तो तुम कहते हो कि ओम और अल्लाह एक है। ये हल्ला तुम जब क्यों नहीं मचाते जब धर्म के नाम पर भारत देश में हिंसा फैलती है? जब तुम लोग कहाँ छुप जाते हो? हम भी मानने को तैयार है ईश्वर अल्लाह एक है, ये मस्जिदें बंद हो, आओ हमारे साथ मंदिरों में। ईश्वर की आराधना ही तो करनी है कि हमने रहम खाकर तुम्हें दो परसेंट लोगों को यहाँ जगह क्या दे दी, तुमने आज अठारह परसेंट बीस परसेंट होने के बावजूद पूरे देश में आग लगा के रख रखी है। और अब कहते हो कि अपना देश मानते हो। तुम पाकिस्तान के झंडे फहरा रहे हो अपने अपने घरों पे और कहते हो हिंदुस्तान तुम्हारा है। अरब देशों से आए यहाँ कर बसे कट्टरता तुमने अपनाई और कहते काफिरों का कत्ल कर दो और कहते हो ये घर तुम्हारा है। जब एक एक बाप की दो औलाद होती है और एक बेटा निकम्मा और नालायक निकल जाता है तो उस बाप का अधिकार है कि उसको निकाल के घर से बाहर कर दें। तो अगर तुम इस देश में रहकर गद्दारी करोगे तो हमारा पूरा पूरा राइट है कि तुम्हें उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। आप कहते हो देते हो मंचों से कि जितना ये देश modi जी का है, जितना मोहन भागवत का है, उतना ही महमूद का है। अरे हम तो कह रहे हैं कि तुम इसे, इस देश को अपना देश मानो तो सही। क्या madni जी, इस देश के अंदर शरीयत नहीं चलेगा? हम पैदा करें दो, ये करें चालीस, तो ये तो एक देश की मांग जल्द से जल्द करेंगे ही। आज ये अल्लाह और ओम को एक बता रहे हैं। यकीन मानना साथियों, अगर आपने 2024 में कमल का साथ दिया तो वो दिन बहुत जल्दी आएगा कि ये लोगों की टोपियां इनकी जेबों में घुस जाएंगी। तो ये बटन कमल का नहीं, ये कमाल का बटन है।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी और आप देख रहे हैं O News हिंदी। पिछले कई दिनों से आप देख रहे होंगे कि maulana मदनी के बयानों पर जो है वो सियासत जारी थी, पर इसी बीच एक ऐसा बयान जो है वो अब चर्चा का विषय बन गया है और वो बयान दिया है yogi adityanath ने। जी हाँ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने खुले मंच से कहा है कि भारत में रहने वाला हर व्यक्ति जो है वो हिंदू है और ये देश हिंदू राष्ट्र था, है और रहेगा। पूरे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ भाटी जी मौजूद है। sanjeev bhati से बात करेंगे और आपको दिखाएंगे कि उनका इस मामले पर क्या कहना है। आप हमारे साथ बने रहिए। sanjeev bhati जी, O News हिंदी के चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद अवस्थी जी।
sanjeev bhati जी, ये बताइएगा कि yogi adityanath का ये जो बयान आया है और वो भी ऐसे समय में जब जो है सियासत चल रही थी maulana madani के बयानों पर, क्या कहेंगे?
मैं तो देखकर हैरान हूं कि भारत दे, भारत देश में और उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है, जहां पर कुछ समय पहले देखा जाता था कि एक धर्म विशेष लोगों का दिल जीतने के लिए सर पर टोपियां लगा ली जाती थी और टोपियां लगाकर मंदिरों को तुड़वाने का काम किया जाता था। रातों रात मंदिरों को तुड़वा कर मस्जिदें बना दी गई जिस उत्तर प्रदेश में, और गुंडागर्दी चमर, चरम सीमा पर थी। तो ये हिम्मत आई कहां से उन लोगों में? ये हिम्मत अखिलेश सरकार की दी हुई थी। और आज देखिए आप उत्तर प्रदेश का वातावरण, आज उत्तर प्रदेश में ना तो आपको गुंडागर्दी मिलेगी, और आज खुले मंच से हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो करोड़ों भारतवासियों का दिल जीत लिया, एक ही बात से कि ये देश हिंदू राष्ट्र था, हिंदू राष्ट्र है और हिंदू राष्ट्र रहेगा। ये बोलने की हिम्मत केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी के शेर माननीय yogi adityanath जी के अंदर ही है। और भारत की जनता एक ना एक दिन आपको भारत के पीएम के रूप में देखना चाहती है। माननीय yogi जी, आपने आज खुले मंच से जो इस देश का जो समर्थन किया कि ये देश हिंदू राष्ट्र था, हिंदू राष्ट्र है और रहेगा, हम सभी भारतवासी आपके साथ हैं और हम यह चाहते हैं और देखना भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द इस देश को हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाए। क्यों ना किया जाए इस देश को हिंदू राष्ट्र घोषित? जब बंटवारा सैंतालीस के बाद जो बंटवारा हुआ था वो इसी आधार पर हुआ था कि पाकिस्तान मुस्लिमों का और हिंदुस्तान हिंदुओं का। तो आज इतना विलंब क्यों? ये विलंब केवल और केवल कांग्रेस की देन था। वो लोग चाहते ही नहीं थे कि हिंदुओं को हिंदुओं को कोई राष्ट्र मिले, इसलिए उन्होंने ऐसा बीज बो दिया कि जो दो परसेंट मुस्लिम यहाँ रह गए, आज वो बढ़कर पच्चीस परसेंट हो गए और आने वाले दस सालों में वो तीस से पैंतीस परसेंट हो जाएंगे, फिर वो एक मुस्लिम देश की, की मांग करेंगे। तो आखिर ये कब तक होता रहेगा? जल्द से जल्द अब हिंदू राष्ट्र की घोषणा करनी होगी ताकि हिंदुओं को भी एक सेफ साइड मिल सके। आज देखेंगे आप पूरे राष्ट्र में कि धर्म के नाम पर आतंकवाद फैलाया जा रहा है, धर्म के नाम पर पलायन कराया जा रहा है, हिंदुओं को हिंदुओं के देश में ही डराया जा रहा है। आखिर हिंदू कब तक तो मौन रहेगा? अगर आज एक आशा की किरण और एक उम्मीद की किरण हिंदुओं के अंदर जागी है तो उसका कारण modi और yogi जी की सरकार है कि modi राज में जिस तरह सनातन धर्म फल फूल रहा है और yogi जी adityanath के राज में उत्तर प्रदेश में जो सनातनियों को सनातनियों को जो देख रहे हैं आप कि किस तरीके से सनातन धर्म को भरपूर, अ, सहयोग मिल रहा है उत्तर प्रदेश सरकार में, तो आने वाला जो समय है उसे लगता है कि जल्द से जल्द यह देश हिंदुओं का होगा।
जैसे आपने कहा कि उत्तर प्रदेश हो या फिर देश में जो है वो सनातन को सहयोग मिल रहा है, तो आप कह रहे हैं मतलब modi सरकार और yogi सरकार सनातन को बढ़ावा देने के लिए काम कर रही है?
देखिए, ये देश सनातनियों का था, यही देश नहीं, ये तो टुकड़ों में बट बट कर बट बट कर ये अखंड भारत जो था, इसकी जो सीमाएं थी, ये अखंड भारत पूरी पृथ्वी पर था और इसको न-, जाना जाता था आर्यव्रत के नाम से। ये संपूर्ण पृथ्वी आर्यव्रत के नाम से जानी जाती थी और सनातनियों का ही राज था। लेकिन ये जो ये अरब देश से जो आने वाले जो लोग हैं, जो अपने आप को धर्म विशेष और अपने आप को बताते हैं कि भाई ये तो बड़े, आ, शराफत वाली कौम है, इन शराफत वाली कौम ने पहले तो शराफत दिखाकर सब मोहल्लों में जाकर बस गए और फिर धर्म के नाम पर पहले पशुओं का कत्ल किया जैसे बकरा ईद मनाते हैं, उसके बाद ये इंसानों के कत्ल पर उतर आए। एक डर का माहौल बनाकर इन्होंने जो देश में आतंक मचाया, फिर धीरे धीरे इन्होंने बांग्लादेश की मांग करी, पाकिस्तान की मांग करी, देखते देखते ये देश बटकर आज भारत के नाम से जाना जाता है और भारत में भी आए दिन ये कत्लेआम मचा रहे हैं। कहीं लव जिहाद, कहीं लैंड जिहाद, कहीं ये जिहाद, तो कहीं कुछ जिहाद। इन जिहादियों को सबक सिखाने के लिए हमें एक बार नहीं, हर बार कमल का बटन दबाना होगा साथियों, क्योंकि कमल का बटन नहीं है वो, वो ऐसा कमाल का बटन है जिसके दबाने से इनकी टोपियां उतर गई हैं साथियों। आज ये अल्लाह और ओम को एक बता रहे हैं। यकीन मानना साथियों, अगर आपने 2024 में कमल का साथ दिया तो वो दिन बहुत जल्दी आएगा कि ये लोगों की टोपियां इनकी जेबों में घुस जाएंगी। ये सनातन धर्म में फिर से वापस आ जाएंगे। क्या आ रहे हैं साथियों? तो ये बटन कमल का नहीं, ये कमाल का बटन है जिसके दबाने से आतंकवादी आज देखने को नहीं मिलते। कांग्रेस के राज में बार-बार ये कहा जाता था, टीवी आप जब खोलते थे कि लावारिस वस्तुओं को, वस्तुओं को ना छुएं, बम हो सकती हैं। आज आपको ये बातें सुनने को नहीं मिलेंगी, क्योंकि ना तो आज आतंकवाद है और ना आज यहाँ बम मिलेंगे। ये बम, ये आतंकवाद फैलाने वाला कोई और नहीं, यहाँ की सरकारें थी। तो आज देखो उत्तर प्रदेश का हाल, जो बाबा बुलडोजर वाले हैं उन्होंने बुलडोजर से आज ऐसे लोगों को बेनकाब कर दिया है और ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लिया है। आज वो पत्थरबाजी तो बहुत दूर की बात है, किसी की तरफ उंगली उठाने से भी डरते हैं। तो हमें ऐसे मुख्यमंत्री और ऐसे ही प्रधानमंत्री देश में बारंबार चाहिए, चाहे वो 2024 का चुनाव हो, चाहे वो 2029 का चुनाव हो। माननीय yogi जी को हम भारतवासी प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं।
आपने हिंदू राष्ट्र की बात की और कहा कि सरकार जो है वो भी सनातन को लेकर के जो एक्टिव है और खास करके yogi सरकार जो है। उत्तर प्रदेश के अंदर राम मंदिर बन रहा है और अमित शाह जी ने कहा है कि 2024 में एक तारीख को 2024 में ही एक जनवरी को मंदिर बनकर के तैयार हो जाएगा। तो क्या ये भी जो है एक सनातन का एक केंद्र के रूप में स्थापित होगा, आपको ऐसा लगता है?
देखिए अवस्थी जी, मैं एक बात बता दूं कि पहले ये जो देश है, चाहे किसी भी रूप में जाना जाता हो, इसको सोने की चिड़िया कहा जाता था, और आज भी मैं कहूँ तो ये सोने की चिड़िया ही है। पूरा संसार इस देश पर डिपेंड है, पूरा संसार इस देश पर आश्रित है। आज राम मंदिर के बनने से आप देखना, चाहे राम का नाम जिन्होंने भी लिया उनका बेड़ा पार हो गया, चाहे वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, जिन्होंने राम का नाम लिया है उनका बेड़ा पार हुआ है। और बात करी जाए राम मंदिर की, राम मंदिर के बनने से इस देश के अंदर जो चीजें होंगी, पूरा देश का पूरा संसार देखेगा कि ये भारत एक नए नया रूप, एक नए स्वरूप में जाना जाएगा।
आपने देखा होगा कि दिल्ली में ही जो है रामलीला मैदान के अंदर तीन दिन का जो है वो सेशन चल रहा था और उसके अंदर मौलाना मदनी जो हैं वो ये बोल रहे थे कि ये जो देश है वो देश जो है modi का है, जितना मोहन भागवत का है उतना ही जो है महमूद का है, और तुम्हारे बुलाने से ना मुसलमान इस देश में आया था ना तुमसे निकाला जाएगा।
देखिए, हम तो कह ही नहीं रहे कि आप निकल जाओ। हमने कब कहा कि आप निकल जाओ? हम तो कह रहे हैं, बारंबार यही कह रहे हैं, आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस देश को अपना देश मानो, लेकिन नहीं, तुम्हारा जो दिल धड़कता है वो तो पाकिस्तान के लिए धड़कता है। तुम तो चाहते ही नहीं कि ये हिंदुस्तान बचे। तुमने इस देश को अपना देश माना ही कब? आप कहते हो, देते हो मंचों से कि जितना ये देश modi जी का है, जितना मोहन भागवत का है, उतना ही महमूद का है। अरे हम तो कह रहे हैं कि तुम इसे, इस देश को अपना देश मानो तो सही, इसके समर्थन में आओ तो सही, फिर तुम्हें यह भी मानना पड़ेगा कि यह देश सनातनियों का था, तो आपको या तो सनातन धर्म अपनाना होगा, यहाँ पर जो कानून होगा उसको मानना पड़ेगा। इस देश में एक ही कानून होगा। क्या madni जी आप ये बात मानने को तैयार हैं? क्या आप इस बात को स्वीकारते हैं कि इस देश के अंदर शरीयत नहीं चलेगा? एक देश के अंदर दो संविधान, दो कानून नहीं होंगे। जो संविधान हिंदुओं पर लागू होगा वही संविधान, वही कानून शरीयत पर भी लागू होगा, इस्लाम पर लागू होगा। और यहां पर अगर आप ये कहते हैं अल्लाह और ओम एक है, तो फिर आपको गीता और कुरान भी एक ही माननी पड़ेगी। एक शराफत की जिंदगी जो हिंदू जी रहे हैं उस जीवन को तुम्हें भी जीना पड़ेगा। धर्म के नाम पर हिंसा फैलाना बंद करना पड़ेगा। धर्म के नाम पर हिंसा करना, आतंकवाद फैलाना बंद करना पड़ेगा। क्या आप इन चीजों को मानते हैं? अगर आप मानते हैं इस देश को अपना राष्ट्र, तो मानिए, हम कब मना कर रहे हैं, लेकिन आपको ये चीजें भी माननी पड़ेंगी।
मौलाना मदनी तो कह रहे हैं हम भाईचारे की बात कर रहे हैं, इसी के लिए हमने इतना बड़ा आयोजन कराया, संत समाज से लोगों को भी बुलाया कि भाईचारे के साथ आएंगे और हिंदू और मुस्लिम जो हैं वो एक हैं और एक मिलकर के देश के विकास में योगदान देंगे। और पहले भी जो है वो जब कोई देवी देवता नहीं थे उस समय भी जो है वो मनु जो है वो अल्लाह की पूजा करते थे ओम के रूप में, और जो आदम थे वो पूजा करते थे अल्लाह की जो है वो अल्लाह के रूप में।
मैं एक बात कहना चाहूंगा, ये madni जी, तुम जैसे लोग जब कहाँ घुस जाते हो, जब धर्म के नाम पर सर तन से जुदा के नारे लगाए जाते हैं, जब धर्म के नाम पर हिंसा फैलाई जाती है, जब धर्म के नाम पर कन्हैया लाल जैसे लोगों को सर तन से जुदा कर दिए जाते हैं, जब धर्म के नाम पर कमलेश तिवारी जैसे लोगों की हत्या कर दी जाती है, तो तुम लोग निकल कर क्यों नहीं आते हो? अब तो तुम ईश्वर को और अल्लाह को एक बता रहे हो, अब तो तुम कहते हो कि ओम और अल्लाह एक है। ये हल्ला तुम जब क्यों नहीं मचाते जब धर्म के नाम पर भारत देश में हिंसा फैलती है? जब तुम लोग कहाँ छुप जाते हो? तुम क्यों उसका विरोध नहीं करते हो? लेकिन उस समय तुम्हारी जुबान पर ताले लग जाते हैं, क्योंकि ये चीज तुम सिर्फ एक दिखावा करना जानते हो। और अगर तुम ये मानते हो कि ईश्वर और अल्लाह एक है तो ठीक है ना, तो हम भी मानने को तैयार है ईश्वर अल्लाह एक है। ये मस्जिदें बंद हो, आओ हमारे साथ मंदिरों में।
ईश्वर की आराधना ही तो करनी है। आप कहते हो ईश्वर अल्लाह एक है तो ठीक है, हम इस, आप जो है अल्लाह की इबादत करना छोड़िए, चार पांच टाइम की नमाज पढ़ना छोड़िए, आप हमारे साथ भगवान के मंदिर में चलकर प्रार्थना कीजिए। ये धर्म के नाम पर टोपियां लगाकर खूनी खेल करना बंद करिए। आप नहीं कर पाएंगे। बड़े बड़े मंचों से भाषण देना आसान है, लेकिन छोटी छोटी गलतियों को सुधारना बड़ा मुश्किल है।
तो आप कह रहे हैं सिर्फ मंच से ये बोल रहे हैं, वाकई में भाईचारा वाली कोई कुछ बात?
अरे भाई, अरे हिंदुओं तो इनका चारा है। मुझे बता दीजिए कि हर आतंकवादी मुसलमान क्यों होता है? तो भैया ये इस तरह का रवैया इस देश में नहीं चलेगा। ये मीठी मीठी बातें करके जब चुनाव आते हैं तो तुम लोगों की बातें बदल जाती हैं। जैसे चुनाव निकल जाएंगे तो तुम लोगों की बातें बदल जाएंगी और कत्लेआम शुरू हो जाएंगे। तो भारत की जनता अब तुम लोगों को भली भांति समझ चुकी है और आने वाले 2024 में पहले से भी ज़्यादा सीटों से भारतीय जनता पार्टी को इस भारत की जनता लेकर आएगी।
अच्छा, ये बताइएगा भाटी भाई कि मौलाना मदनी ने ये भी कहा कि ये जो 1400 साल पहले कहा गया इस्लाम आया है, ये हमारे आखिरी नबी जो थे उन्होंने स्थापना की थी, लेकिन इस्लाम जो है वो दुनिया का सबसे पुराना मजहब है और जब सनातन भी नहीं था, जब शिव भी नहीं थे, जब कृष्ण भी नहीं थे, जब राम भी नहीं थे, उस समय से जो है इस्लाम इस धरती पर है।
इनकी बातों पर मन तो कर रहा है कि कम से कम आधा घंटा बैठ के पहले हंसूं। चौदह सौ साल पुराना, आज भी हिंदुस्तान क्या पूरे वर्ल्ड में जहां भी आप खुदाई करोगे तो आपको प्रमाण मिल जाएंगे हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के। सनातन धर्म को, सनातन धर्म को पहले वैदिक नाम से जाना जाता है, वैदिक धर्म के नाम से, और वैदिक धर्म की स्थापना वेदों से हुई थी। तो सनातन से पहला ना तो कोई धर्म है, सनातन एक ऐसा धर्म है जो खुद भी जीता है और दूसरों को भी जीना सिखाता है। लेकिन सनातन ये नहीं कहता कि जब धर्म पर संकट आए तो चूड़ियां पहन लो, धर्म पर संकट आए तो जुबानों पर ताले लगा लो। सनातन पहले से जवाब देता आया है और जवाब देता रहेगा। आप ये मत सोचिए कि आज सत्तर साल एक ऐसी सरकार ने यहां पर राज किया जिन्होंने हिंदुओं को उनकी शक्ति का आभास ही नहीं होने दिया। संविधान ने उनके पैरों में जंजीरें बांध दी, उनको ऐसा कर दिया कि वो कानून के भय से कांपने लगे। लेकिन दूसरी तरफ ये लोग शरीयत से चलते रहे, इसी देश में चार चार बीवियां बेगमें रख के चालीस चालीस बच्चे पैदा करते रहे। हम पैदा करें दो, ये करें चालीस, तो ये तो एक देश की मांग जल्द से जल्द करेंगे ही। सबसे पहले एक कानून ऐसा लागू हो जो सब पर लागू हो और इस देश को धर्मनिरपेक्ष नहीं, धर्म विशेष देश बनाया जाए और धर्म विशेष देश होगा हिंदू राष्ट्र। इस देश को हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाए।
इस जमीयत के अधिवेशन में कई प्रस्ताव जो हैं वो पास हुए। उसमें से एक प्रस्ताव ये था कि उन्होंने कहा कि ये जो है मुझे कहते हुए बड़ी शर्म आ रही है कि आरएसएस के सदर जो हैं, आरएसएस के चीफ जो है मोहन भागवत, इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी जो है वो जाहिलों वाली बातें करते हैं। वो 20 करोड़ जो मुसलमान है उसके घर वापसी का आह्वान करते हैं। घर वापसी की बात क्या कर रहे हो, हम तो अपने घर में ही हैं और मुसलमान अपने घर में ही हैं और हम जो है वो मनु की संतान हैं, तो क्या कहेंगे?
अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपने घर में ही हैं तो घर में रहने का कर्तव्य तो निभाइए। मैं तो पहले भी कहा, अगर आप भारत को अपना घर मानते हैं तो फिर इस देश के संविधान को भी मानो, इस देश के कानून को भी मानो। फिर आप क्यों इस देश में रहकर चार चार बीवियां और चालीस चालीस बच्चे पैदा कर रहे हैं? आप भी एक बीवी रखो और दो बच्चे पैदा करो। आप भी भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने में सहयोग करो हमारा। अगर आप इसको अपना देश मानते हैं तो आप क्यों नहीं सत्य को कहते? आपको तो पता ही है। आपको नहीं पता कि बंटवारा किस बातों पे हुआ था। बंटवारा इसीलिए तो हुआ था कि हिंदुओं का हिंदुस्तान होगा और मुस्लिमों का पाकिस्तान होगा। अगर आप चार परसेंट दो परसेंट लोगों को रहम खाकर, क्योंकि हम जो भारतीय लोग हैं हम बहुत रहमी लोग हैं, चाहे वो हमारे भगवान हो, देवी देवता हो, चाहे वो हम खुद हो, हम में इतना रहम है कि हमने रहम खाकर तुम्हें दो परसेंट लोगों को यहाँ जगह क्या दे दी, तुमने आज अठारह परसेंट बीस परसेंट होने के बावजूद पूरे देश में आग लगा के रख रखी है। और अब कहते हो कि अपना देश मानते हो। तुम पाकिस्तान के झंडे फहरा रहे हो अपने अपने घरों पे और कहते हो हिंदुस्तान तुम्हारा है। तुम्हारे पास अगर देखा जाए तो कागज भी नहीं मिलेंगे, यहाँ के प्रमाण भी नहीं मिलेंगे, तुम यहाँ के हो ही नहीं। अरब देशों से आए, यहाँ कर बसे, कट्टरता तुमने अपनाई और कहते काफिरों का कत्ल कर दो और कहते हो ये घर तुम्हारा है। जब एक बाप का, जब एक, एक बाप की दो औलाद होती है और एक बेटा निकम्मा और नालायक निकल जाता है तो उस बाप का अधिकार है कि उसको निकाल के घर से बाहर कर दें। तो अगर तुम इस देश में रहकर गद्दारी करोगे तो हमारा पूरा पूरा राइट है कि तुम्हें उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। या तो इस देश की संविधान को स्वीकार करो।
वो कहते हैं बीस करोड़ हैं हम और तुम्हारे बुलाने से थोड़ी ना तुम कैसे निकाल दोगे और निकालने के बाद कैसे कर सकते हो? ये इस्लाम की धरती है और सबसे पहले सनातन धर्म से भी पहले इस्लाम ही भारत में आया था।
ये बात छोड़ दो, इस्लामी भारत में आया था, इस्लाम कहाँ से आया कहाँ जाएगा ये पता भी नहीं है तुम लोगों को। आप देख रहे हैं अवस्थी जी, पूरे संसार में अब हर जगह इनका विरोध हो रहा है। जहां भी देख लीजिए, पाकिस्तान जो है आप देख लीजिए नक्शे से मिटने वाला है पाकिस्तान, आज भुखमरी पे आ गया। इन्हीं कर्मों पे चलोगे तो मिट जाओगे।
अच्छा भाटी जी, एक मैं लास्ट कमेंट चाहूँगा। आपने देखा होगा कि जो जमीयत का मंच था वहाँ पे संत समाज के भी तमाम जो लोग हैं वो पहुँचे हुए थे और उनमें से जैन मुनि जो हैं वो खड़े हुए और उन्होंने विरोध दर्ज कराया और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि ये जो है जो भी ये बात कर रहा है कि सबसे पहले जो है वो इस्लाम इस धरती पर आया था और इस तरीके की बात कर रहा है, ओम अल्लाह मनु की बातें कर रहा है, उसको खुली चुनौती देता हूँ, जहाँ बताओगे वहाँ पर मैं मानने के लिए तैयार हूँ, शास्त्रार्थ कर लो। तो क्या आपको लगता है मदनी साहब स्वीकार करेंगे शास्त्रार्थ के लिए चुनौती?
बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि उनकी बातों में ना तो कोई वास्तविकता है, ना सच्चाई है, ना प्रमाण है। प्रमाण तो इनको अपने पिताजी का नाम नहीं पता। ये तो टोपियां पहनकर कट्टरता जो अपना रहे हैं, इनको अपने पिता का नाम नहीं पता। पिता एक ही है, वो भगवान शिव हैं और उसी की, उन्हीं का बनाया हुआ ये पूरा संसार है। अगर तुमने आज, अरे ये हम नहीं कह रहे, ये तो मदनी जी ने खुद कहा है कि अल्लाह और ओम एक है। अब तो ये खुद स्वीकार कर रहे हैं कि हमारे पिता जो हैं वो भगवान शिव हैं। साथियों, अगर आपने
वो तो कह रहे शिव थे ही नहीं ना, ओम थे, ओम था बस उस समय।
इनसे पूछो तो सही, ओम है क्या, ये जवाब नहीं दे पाएंगे।
मतलब ओम का मतलब नहीं पता इन्हें,
नहीं, इन्हें ओम का मतलब ही नहीं पता है। ये, ये देखिए, मैं तो बता तो रहा हूँ, अब इन्हें समझ में नहीं आ रहा क्या करें।
ऐसे बोलते रहे।
अब इनकी जो खोपड़ी है, क्योंकि अब इनके जो सर का जो ताज था वो थी कांग्रेस पार्टी, अखिलेश यादव जैसी पार्टियां, अब उनके पास तो सत्ता आने से रही। अब इनको दिख रहा है कि कमल खिल रहा है भाई, और अगर कमल के, अगर कमल के खिलाफ जाएंगे या इस देश के खिलाफ जाएंगे तो मिटा दिए जाएंगे। तो अब इनकी बातों में आप देख रहे परिवर्तन आ रहा है।
सोशल मीडिया पे कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अब कागज नहीं मिले तो ओम का सहारा ले रहे हैं।
देखिए, थोड़े दिन बाद वो समय भी आएगा, ये ऊंचे ऊंचे पजामे भी पहनने बंद कर देंगे, टोपियां लगानी भी बंद कर देंगे, कट्टरता भी बंद कर देंगे। और मैं हकीकत बता रहा हूं कि ये इस देश में अगर रहेंगे तो प्यार और मोहब्बत से रहेंगे।
एक लास्ट कमेंट चाहूँगा कि हिंदू समाज के तमाम जो लोग हैं वो आज सोशल मीडिया पर जैन मुनि का समर्थन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उन्होंने जो हिम्मत दिखाई वो सनातन के लिए जो है वो हर हिंदू जो है वो हमेशा याद रखेगा। क्या कोई मैसेज देना चाहेंगे आप?
देखिए, जैन हो, बौद्ध हो, सिख हो, चाहे कोई भी हो, वो सब हिंदू ही हैं और हिंदू हैं और हिंदू रहेंगे। और हिंदू में वास्तव में ताकत है, उनमें वास्तव में ताकत है। किसी की हिम्मत थी कि लाखों मुसलमान वहां सामने बैठे हैं और खुले मन से उन्होंने चुनौती दी।
लाखों मुसलमान सामने बैठे
क्या किसी और में हिम्मत थी? ये केवल हिम्मत हिंदुओं में ही हो सकती है। तो उन्होंने हिम्मत दिखाई और इस चीज़ चैलेंज को एक्सेप्ट करके दिखाए। लेकिन तुम्हारे बातों में ना तो प्रमाण है, ना वास्तविकता है, ना सच्चाई है। आप चैलेंज को स्वीकार नहीं करोगे।
तो हिंदू राष्ट्र बनेगा।
हिंदू राष्ट्र तो है, ये तो yogi जी ने भी कह दिया, ये तो हिंदू राष्ट्र है, ऑलरेडी हिंदू राष्ट्र है। अब घोषणा कब होती है वो हम सबको इंतजार है, और ये हंड्रेड परसेंट होगा, बहुत जल्दी होगा।
पहले से आपने देखा होगा कि आप लोग तो पहले से आवाज़ उठाते थे, हिंदू संगठन भी आवाज़ उठाते थे, पर कोई मुख्यमंत्री अभी तक नहीं बोलता था। पर आज yogi adityanath ने बोल दिया तो क्या लगता है हिंदू संगठनों को भी ताकत और मजबूत होगी?
देखिए, हिंदू संगठनों में बहुत मजबूती आई है सरकार के आने से, और आगे भी हम सभी हिंदू संगठन yogi जी के साथ हैं। देश बिल्कुल सही दिशा की तरफ जा रहा है, देश की सनातन संस्कृति पुनः वापस आ रही है।
yogi जी ने इशारा दे दिया है क्या?
इशारा नहीं है, इशारा नहीं है, इशारा ये तो बिल्कुल खुला चैलेंज है कि ये देश हिंदू राष्ट्र बनेगा, ये बिल्कुल खुले तौर पे कह दिया गया है। तो भारतवासियों, बार बार कमल खिलाते रहिए और फिर देखिए होता क्या है।
तो sanjeev bhati जी से बात कर रहे थे, इनका यही कहना है कि जमीयत के अधिवेशन में तमाम भले ही दावे कर लिए जाएं, पर उनमें कोई भी जो है तथ्य है नहीं, और अगर ऐसा होता तो शास्त्रार्थ की चुनौती जो है मौलाना मदनी जरूर स्वीकार करते, और ये देश जो है वो हिंदू राष्ट्र था, है और रहेगा। और अभी ये बात तो खुद yogi adityanath ने कह दी है। तो आप देखते रहिए O News हिंदी। धन्यवाद, जय हिंद।